नमस्कार, देख रहे हैं आप citypostlive और मैं हूं आपके साथ पूजा शर्मा। पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ दायर याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई टल गई है। अब इस मामले पर पाँच तारीख को सुनवाई होगी। जज के अनुपस्थित रहने के कारण इस मामले पर सुनवाई नहीं हो पाई है। अब अगली तारीख पाँच मार्च को दी गई है। आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ पाँच मार्च को सुनवाई होगी। आपको बता दें कि गोपालगंज के पूर्व डीएम जी कृष्णैया की पत्नी ने आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। पिछली सुनवाई 6 फरवरी को हुई थी, जिसमें आनंद मोहन को अपना पासपोर्ट जमा करने और हर 15 दिन में थाने में हाजिरी लगाने का आदेश दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से इस मामले में जवाब भी मांगा था। 6 फरवरी को हुई सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने आनंद मोहन को हर 15 दिनों पर थाने में हाजिरी लगाने का आदेश दिया था। थाने में अपना पासपोर्ट भी जमा कराने को कहा था। केंद्र सरकार से इस मामले में जवाब तलब किया गया था। अदालत ने पिछली सुनवाई में तय किया था कि 27 फरवरी को इस मामले की विस्तृत सुनवाई होगी। बता दें कि गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने आनंद मोहन की रिहाई का विरोध किया था। सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने आनंद मोहन की रिहाई के आदेश को रद्द करने की अपील की थी। इसी याचिका में कहा गया था कि गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णैया की हत्या कर दी गई थी। मामले में आनंद मोहन को दोषी करार दिया गया था और फांसी की सजा सुनाई गई थी। बाद में पटना हाईकोर्ट ने इस मामले में सुनवाई करते हुए फांसी की सजा को उम्र कैद में बदल दिया था। अप्रैल 2023 में बिहार सरकार ने जेल नियमों में बदलाव किया और आनंद मोहन को रिहा करने का फैसला लिया। सरकार ने इस रिहाई के पीछे का आधार आनंद मोहन के 14 साल सजा काटने को मना था। अब सरकार के इस फैसले का विरोध कृष्णैया का परिवार कर रहा है। आनंद मोहन 16 साल जेल में बिताए हैं। बिहार सरकार ने 10 अप्रैल को कारा नियमों में बदलाव किया, जिसके बाद उनकी रिहाई का रास्ता साफ हो गया। 27 अप्रैल 2023 को आनंद मोहन की रिहाई हुई थी और आज इस मामले पर सुनवाई होनी थी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन जज के अनुपस्थित रहने के कारण सुनवाई टल गई है। अब अगली तारीख 5 मार्च की दी गई है। 5 मार्च को आनंद मोहन के रिहाई के खिलाफ सुनवाई होगी। क्या कुछ निकल कर आएगा यह देखने वाली बात होगी। आनंद मोहन बाहर ही रहते हैं या फिर जेल जाएंगे, यह भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। तमाम जानकारी के लिए बने रहें citypostlive के साथ। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।